सत श्री अकाल। मैं वीके सिंह आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं the zorawar classes में। तो बेटा आज का दिन है वेडनेसडे, बुधवार, और तारीख हो गई 9/12/2020। ठीक है। <clears throat> शायद आज आखिरी शादी होंगी आपके घर परिवार, रिलेटिव, रिश्तेदार, दोस्तों में। तो देखिए, अटेंड करिए उसको, उसके बाद अपनी तैयारी में जुड़ जाइए। ठीक है। कुछ बच्चों के कमेंट कुछ ऐसे थे कि सर कौन सी किताबें पढ़ें, सर नहीं कौन सी किताबें लाएं। तो एक्चुअली मैं जब कमेंट पढ़ता हूँ तो सारे कमेंट पे आंसर नहीं दे पाता, पर कुछ कुछ याद रहते हैं वीडियो बनाते टाइम। तो देखिए, कुछ किताबें ऐसी मिलेंगी आपको जो एक बार में समझ भी नहीं आएंगी, ठीक है, और कुछ किताबें होंगी आपको लगेगा ये मैं टाइम अपना ख़राब कर रहा हूँ, ठीक है। तो मैं आपको ना एक, एक सेंटेंस मुझे याद आ रहा है किताबों के नाम का ही, कि अच्छी किताबें याद रखना ना, अच्छी किताबें, किताबें और अच्छे लोग, ठीक है, जो अच्छी किताबें होती हैं और अच्छे लोग होते हैं, ठीक है ना, वो आपको तुरंत समझ में नहीं आते। समझ रहे हैं मेरी बात? तो उनको समझने के लिए क्या चाहिए? समय देना पड़ता है, ठीक है, समय देना पड़ता है, अर्थात उन्हें पढ़ना पड़ता है, ठीक है, तभी वो आपके समझ में आते हैं, चाहे वो अच्छी किताब हो, चाहे वो अच्छे लोग हों, ठीक है। क्योंकि अच्छे लोग जब कुछ कार्य कार्य करते हैं तो आपको लगता है ये क्या कर रहे हैं, तो टाइम वेस्ट कर रहे हैं वगैरह वगैरह, ठीक है। क्योंकि जब आप अपने आसपास में जाते होंगे आपको लगता होगा कई आपको ऐसे व्यक्ति मिलते होंगे जो कि आपको लगता होगा ये काम ये क्यों कर रहे हैं, चाहे वो सफाई का काम हो, किसी की मदद करना हो, तो आपको लगता होगा अरे ये क्यों कर रहे हैं। तो इसका मतलब ये ना कि वो अच्छे लोग हैं पर वो आपको समझ में नहीं आते, तो उनको आपको समझना पड़ेगा, निरंतर रूप से उनको ऑब्जर्व करना पड़ेगा, तभी आप सफल हो पाएंगे। तो इसलिए जो अच्छी किताबें होती हैं और अच्छे लोग होते हैं उनको समझ नहीं आते वो शुरुआत में, ठीक है, तो उनको पढ़ना पड़ता है, समझना पड़ता है। तो समय दीजिए, अगर आप कोई किताब लेकर भी आए हैं तो समय दीजिए। और हमारी वीडियोस के साथ भी कुछ बच्चों को उस पर प्रॉब्लम होती है हिंदी के शब्दों में, तो बेटा समय दीजिए। बस मैं तो ये कहूँगा कि समय दीजिए, धीरे धीरे आपको आप, क्योंकि मैं एक ही दिन में आपको 100 हिंदी के शब्द के अर्थ बता दूं तो भी आपके लिए वो बेकार है। मेरी बात समझ रहे हैं आप? मैं आपको 100 हिंदी के शब्द बता दूं, उनका अर्थ बता दूं, उनका वाक्य में प्रयोग करा दूं, तो वो बेकार हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वो आपके यूज में नहीं हो रहे। जब यूज में नहीं हो रहे तो पढ़ी हुई चीज़ तो एकदम बेकार है, याद कैसे रहेगा, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। इसलिए एक एक प्रश्न को थोड़ा ध्यान ध्यान से देखेंगे और तुरंत आंसर करने की कोशिश करेंगे और गलत नहीं करेंगे। आंसर देना है पर गलत नहीं देना है। चलिए शुरू करें। चलिए, बहुत बढ़िया, हमारे साथ बच्चे जुड़ सकते हैं, एक्टिव लर्नर्स जी। बिहारी, बांग्ला, उड़िया और असमिया भाषाओं का उद्भव किस अपभ्रंश से हुआ?
जी, अपभ्रंश। अपभ्रंश का अर्थ क्या होता है, जरा कमेंट करके बताइए, मीनिंग ऑफ अपभ्रंश। जी, हमारे कुछ बच्चे ऐसे हैं, मतलब आ, मुझे बोलने का मौका नहीं देते हैं, तो उनसे ये लगता है ना कि हाँ भैया बहुत अच्छा पढ़ रहे हैं वो, तो हर चीज़ मैं ही बताऊं आपको, ठीक है, बढ़िया जी, बताइए। तो बताइए इसका क्या होगा उत्तर, बताइए। अपभ्रंश का आंसर भी आ गया है जी। मागधी, अर्धमागधी, पैशाची या शौरसेनी। जी बहुत बढ़िया, देखिए तुरंत बच्चों ने पढ़ लिया, इसको आंसर भी कर दिया है। याद रखना है जो बिहारी, बांग्ला, उड़िया, असमिया है ना, ये सब मघ मागधी मगधी से संबंधित है, ठीक है, याद रहेगा, ठीक, क्लियर, बहुत बढ़िया जी। चलिए आगे बढ़ते हैं। मगध भी उसके आसपास है थोड़ा, इसलिए याद रख सकते हैं आप, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर दो जी, पढ़िए। तुलसी, तुलसीदास का नाम था, तुलसी कृत विनय पत्रिका की भाषा है। देखिए इस तरह के प्रश्न भी आपको पक्का मिलेंगे एक, ठीक है, इनको हम छोड़ नहीं सकते ना, ये अपरिहार्य हैं। एक शब्द आया मुझे, ये आपको आता है स्पेलिंग में, अपरिहार्य। ओके, अपरिहार्य का मतलब होता है जो चीज छोड़ी ना जा सके। हम्म अवधि, ब्रज, कन्नौजी या कौरवी, बताइए जी। याद रखना जो तुलसी के जो विनय पत्रिका और बहुत सारे ऐसे अन्य हैं, उन्होंने ब्रज भाषा में ही लिखा है। क्लियर, मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था ना ब्रज भाषा, ठीक है, कौन सी भाषा होती है, काव्य वाली। क्लियर, और अभी ये बोलचाल की भाषा भी बोलते हैं ना, तोकू मोकू नैको, जो इस तरह के शब्द होते हैं वो हमारे ब्रज भाषा से ही आए हैं जी। अगला बढ़ रहे हैं प्रश्न नंबर तीन जी, पढ़िए जल्दी से। शुद्ध शब्द छाटिए, बताइए शुद्ध शब्द कौन सा होगा जी। बहुत बढ़िया, तुरंत आंसर दे रहे हैं बच्चे, अंतर भाव, याद रखना ये हमारा करेक्ट आंसर है जी। बहुत शानदार, बच्चे आंसर देते ना तुरंत अच्छा लगता है देख के जी। शब्दकोश में श्रद्धा, श्रद्धा को दोबारा लिख दें, ठीक है, श्रद्धा कपूर वाला। श्रद्धा शब्द किस शब्द के पहले आएगा, ठीक है, बताइए जी। जो श्रद्धा शब्द है वो किस शब्द से पहले आएगा? शासन, शौर्य, श्याम या श्रमिक पहले आएगा।
जी, आसान है। अगर आप हिंदी शब्दकोश देखेंगे तो आपको तुरंत पकड़ पाएंगे कि देखिए यहाँ पे तो वैसे ही श्रमिक जो शब्द दिया हुआ है, जब श्रेय वाले ही दिए हुए हैं, ठीक है, ठीक है, तो ये तो इससे पहले ही आ गया ना, क्योंकि आप देखेंगे ता ता दा दा धा पा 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 माँ माँ याद है, माँ बाद में आता है, दा पहले आता है। क्लियर? चलिए बहुत बढ़िया। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? डी। बेटा हिंदी शब्दकोश के आपको ना अक्षर याद रखने पड़ेंगे, क्योंकि वो पूछता है, मतलब मतलब आपको जो हिंदी वर्णमाला उसके अक्षर याद रखने पड़ेंगे, कौन सा अक्षर कब आता है, ठीक है, क्रम वाइज काचा ताटा पा जो वर्ग होते हैं उन सभी का, ठीक है। आगे देखते हैं। एक तो करेला आप तीता दूजा नीम चढ़ा का अर्थ क्या है बताइए। बुरे का और बुरे से संग होना, एक बुरा तो दूसरा उससे भी बुरा, बुरे व्यक्ति की बुरी संतान, बुरे का अच्छे से संग होना। तो ये तो मुझे लग नहीं रहा जी, बताइए जल्दी से ऊपर से कौन कौन सा हो जाएगा, कौन कौन सा हो जाएगा बताइए जल्दी से जी। बहुत बढ़िया आंसर आ रहे हैं, पर मिलते जुलते आंसर आ रहे हैं। इसका करेक्ट आंसर है बुरे का और बुरे से संग होना, ये हमारा आंसर सही है, ठीक है ना। एक तो करेला ता आप तीता दूजा नीम चढ़ा। क्लियर, याद रखना इसको, भूलना नहीं, बड़ी बड़ी परीक्षाओं में मुख्य रूप से आ जाता है जी। गए थे रोजा छुड़ाने, नमाज गले पड़ी, ठीक है, का अर्थ क्या है? मुश्किल में पड़ जाना, कष्ट पहुंचना, गरीब हो जाना, उपकार करने के बदले स्वयं को दुख भोगना पड़ना। जी बताइए। गए थे रोजा छुड़ाने, नमाज गले पड़ी। बहुत बढ़िया आंसर आना गया है बच्चों का। उपकार करने के बदले स्वयं को दुख भोगना पड़ा, ठीक है, गए थे मदद करने और खुद को ही कष्ट हो गया। चलिए बहुत बढ़िया। प्रश्न नंबर सात जी, वाक्य के अशुद्ध भाग का चयन कीजिए। क्लियर, यानी कि यहाँ पे एक वाक्य दिया है देखिए तीन उसमें, और लास्ट में लिखा है कोई त्रुटि नहीं, नो एरर। बताइए कौन से भाग में त्रुटि है? मैं पढ़ूंगा नहीं, आपको खुद को पढ़ना है, बताइए जल्दी से। हम्म आंसर कर रहे हैं बच्चे। जब अगर आपको लगे कि इसमें सेंटेंस ये पूरा ठीक है तो आपको लास्ट में ऑप्शन डी भी दे सकते हैं, ठीक है, कोई त्रुटि नहीं, ये भी आंसर हो सकता है। कब होगा? जब इसमें कोई भी सेंटेंस में कोई एरर नहीं हो। आपको पहचान करनी है ना, संज्ञा की, सर्वनाम की, विशेषण की, कारक चिन्ह की, बहुत सारे इसमें होंगे आपको, ठीक है जी।
चलिए मैं आपको बता देता हूँ, इसमें कुछ मिलते जुलते से आंसर आ रहा है इसलिए गड़बड़ हो जाएगी। देखिए जो इस वक्त सेंटेंस पढ़ेंगे पहले, गुणी मनुष्य कहता है कि वे विविध प्रकार के दुखों को सहन करके भी दुखी नहीं हूं। ठीक है, अब देखिए इसमें आप देखिए कि जो चीजें आ रही है वो आ रहा है कि विविध प्रकार के दुखों को सहन करना। ठीक है, अब सहन करना और गुणी मनुष्य जुड़ नहीं रहा है। ठीक है, गुणी मनुष्य यानी कि उसकी विशेषता है तो विशेषता तो है पर वो उसके कार्य से जुड़ नहीं रही है। ठीक है ना, गुण गुण से गुणवान कोई कार्य नहीं हो रहा ना सहन। तो यहाँ पर हम इसकी जगह पर, यानी कि यहाँ पे एरर है और इसकी जगह पर हम क्या लिख सकते हैं, साहसी। क्लियर, समझ में आई? तो ये है हमारा मिस्टेक कि गुणी नहीं होगा, क्योंकि गुणी से जो उसकी विशेषता हो रही है उससे कार्य की संतुष्टि नहीं हो रही। समझ रहे हैं आप मेरी बात? पर जब अब यहाँ पे आप जोड़ेंगे साहसी मनुष्य कहता है कि मैं विविध प्रकार के दुखों को सहन, आ रहा है ना, करके भी दुखी नहीं हूं, तो गुणी का अर्थ नहीं आ रहा, पर साहसी को यदि आप जोड़ते हैं तो इसको आप ठीक से कर लेंगे। तो यानी कि जब आप से आंसर देना है तो क्या देना है, आंसर नंबर ए। ये अशुद्ध वाक्य है ना, ये अशुद्ध भाग है, मतलब ये समझिए। क्लियर आ गया समझ कैसे करना है? हो सकता है कि आपके कुछ बच्चों के लिए प्रश्न नया हो और कुछ बच्चों के लिए पुराना। आडंबर बहुत किंतु वास्तविकता कुछ नहीं के लिए सही लोकोक्ति क्या है? क्लियर समझ में आ गया? पहले पढ़ लीजिए कि आडंबर बहुत है किंतु वास्तविकता कुछ नहीं। आंख का अंधा नाम नयन सुख, ऊंची दुकान फीका पकवान, ऊंट के मुंह में जीरा, खोदा पहाड़ निकली चुईया। बताइए जल्दी से जी। देखिए यहां पर भी मिलते जुलते कुछ आंसर आ रहे हैं। ठीक है, देखिए पहले आप शब्द को देखिए, आडंबर बहुत है किंतु वास्तविकता कुछ नहीं। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर देखिए आडंबर का मतलब चीजें मतलब बहुत बड़ी बड़ी दिखा रखी हैं पर वास्तविकता कुछ नहीं। क्लियर, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, ये वाला आपका आ जाएगा ऊंची दुकान फीका पकवान। ठीक है, समझ रहे हैं? जैसे हमने किसी चीज को बड़े बड़ा चढ़ाकर किसी की चीज की अतिशयोक्ति की हुई है और जब पता लगा अंत में कि वास्तविकता तो कुछ और ही है। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया, हमारे बच्चे कुछ तुरंत आंसर करते हैं, देख के बड़ी दिल को संतुष्टि मिलती है। वाक्य के अशुद्ध भाग का चयन कीजिए। सेम वैसे ही जो अभी किया था हमने वैसे ही है कि वाक्य में जो अशुद्ध शब्द है, अशुद्ध भाग है, उसकी पहचान करनी है। ठीक है, सीता राम की आज्ञाकारी पत्नी थी, कोई कोई त्रुटि नहीं। जल्दी से बताइए, अब तो ये तो छोटा सा ही वाक्य। हाँ जी, बहुत बढ़िया, कुछ बच्चों ने पकड़ लिया है पर कुछ बच्चों की मिस्टेक अभी भी हो गई है। देखिए आज्ञाकारी जो शब्द होता है, ठीक है ना, वो किसके लिए यूज होता है? वो होता है पुरुष के लिए यूज। ठीक है, और इसके अब यहाँ पे किसकी बात की गई है? सीता की। क्लियर, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पे जो आज्ञाकारिणी, क्लियर, ये है जो कि मतलब महिलाओं के लिए, स्त्री के लिए लगाया जाता है, ठीक है ना। ओबीडियंट वर्ड है, ठीक है ना, ओबीडियंटली, ठीक है, वो है हमारा स्त्री के लिए इस ये वाला आज्ञाकारिणी, याद रखना ये आपका स्पेलिंग में भी आता है, जो स्पेलिंग वर्तनी जो आती है ना हिंदी में उसमें भी आता है। कारिणी की स्पेलिंग यहाँ पे आज्ञा तक ठीक होता है, उसके बाद यहाँ पे गलत हो जाता है, यहाँ पे करिणी हो जाएगा और कारिणी वगैरह वगैरह। क्लियर हो गया समझ? कुछ बच्चों का गलत हुआ था, कोई बात नहीं, गलती से इंसान सीखता है, ठीक है। मेहनत संघर्ष करते रहिए तभी सफलता मिलेगी, ठीक है। निम्नलिखित में से किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है, बताइए जल्दी से। अकर्मक क्रिया जी, गेहूं पिस रहा है, मैं बालक को जगवाता हूं, मदन गोपाल को हंसा रहा है, राम पत्र लिखता है। जल्दी से बताइए क्या है इसका आंसर। जी बहुत बढ़िया, देखिए वाह, बच्चों ने पहचान लिया है ये, क्योंकि हमारा टॉपिक ये कराया हुआ है ना, ठीक है। गेहूं पिस रहा है, ठीक है ना, क्लियर, बहुत बढ़िया। तो बेटा ये थे हमारे कुछ आज के टॉप टेन क्वेश्चन जो कि समाहार था, ठीक है ना। इसी तरह और भी आगे वीडियोस लेकर आएंगे। जिन बच्चों के पास ये नंबर नहीं है, eight six three eight double zero double eight three two, ठीक है, तो इस नंबर पे आप अंकित सर को कांटेक्ट करिए। कैसे कांटेक्ट करेंगे, नेम और अपना प्रिपेयरिंग पोस्ट, ठीक है, जिसकी भी आप तैयारी कर रहे हैं वो भेज दीजिए सर के व्हाट्सअप नंबर पे। वो आपको अपने जो व्हाट्सएप का ग्रुप है वो उसमें आपको ऐड कर लेंगे, ठीक है, और जो भी नोटिफिकेशन होगी वो आपको समय समय पर मिलती रहेगी। और टेलीग्राम का जो लिंक है वो भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दिया हुआ है, आप वहां जाके उसको ज्वाइन कर सकते हैं। क्लियर। और कुछ बच्चे मुझे बीच बीच में कमेंट करते हैं, सर आपका केबीसी कैसा चल रहा है, ठीक है। केबीसी में मेरा सेकंड राउंड क्लियर हो गया है, ठीक है। सेकंड राउंड के बाद अब होता है ऑनलाइन टेस्ट, ठीक है। ऑनलाइन टेस्ट होता है, ऑनलाइन टेस्ट की डेट है बारह बारह, ठीक है, बारह दिसंबर को है सुबह ग्यारह बजे, ठीक है। देखते हैं उसमें किस तरह से रहेगा। उसमें बीस क्वेश्चन आते हैं, बीस क्वेश्चन आने के बाद फिर एक वीडियो, मतलब क्वेश्चन के बेस्ड पे वीडियो बनानी है। जैसे आपसे पूछते हैं कि आप केबीसी में आना क्यों चाहते हो, आपके परिवार में कौन है, आप आपकी पढ़ाई से संबंधित वगैरह वगैरह, ठीक है ना, ये सब क्वेश्चन आएंगे। तो बेटा ये उन ये आंसर उनका है जिनका कई बार जो केबीसी रिगार्डिंग मेरे से पूछ लेते हैं। तो मेरा सेकंड राउंड क्लियर हो गया है, अब मैं थर्ड राउंड के लिए मैं प्रिपेयर कर रहा हूँ ऑनलाइन टेस्ट के लिए, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद होगा एक आपको फॉर्म भर के भेजना होता है, ठीक क्लियर। वो फॉर्म लगभग सोलह पेज का होता है, उसमें सारी डिटेल हो जाती है, वो आपकी एक तरह की हिस्ट्री बन जाती है, ठीक है ना, केस स्टडी जिसको बोलते हैं।
पोर्टफोलियो कह लीजिए। उसके बाद फिर आपका पर्सनल इंटरव्यू होता है, वो आजकल पहले तो जाते थे मुंबई, अभी वो हो रहा है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा, ठीक है ना। सामने आपके जजेस बैठे होते हैं, वो आपको जज करते हैं और मार्किंग देते हैं। उसके बाद फिर आपको बुलाएंगे मुंबई, मुंबई हो जाएगा फाइनल, ठीक है। धीरे बताता रहूँगा यदि मैं वहाँ तक पहुँचा। आप आशीर्वाद बना के रखिए। चलिए अगली वीडियो में दोबारा से मिलेंगे, तब तक के लिए अपना और अपने घर वालों का ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत, जय हिंदी।